Welcome to learn something new channel. आज हम हिंदी के स्वर अक्षरों को देखेंगे। तो हिंदी के तेरह स्वर अक्षर हैं, जिनमें से पहला है अ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अ को किस तरह से लिखा जा रहा है या किस तरह से निकाला जा रहा है। आप भी ऐसे ही निकाल सकते हैं। दूसरा है आ। इसे भी ठीक अ की तरह लिखना है या निकालना है। उसके बाद एक मात्रा उसके पीछे एक मात्रा लगानी है। ये हो गया आ। अगला है ई। आप यहाँ पर देख सकते हैं ई को, ई अक्षर को कैसे निकाला जा रहा है। आप भी इस तरह से ही निकाल सकते हैं। अगला है ई। ये ठीक उसी तरह यानी कि ई की तरह निकालने के बाद उसके ऊपर एक मात्रा लगाने से बड़ी ई बन जाती है। ये हो गया ई। अगला है ऊ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ऊ को किस तरह से निकाला जा रहा है या लिखा जा रहा है। आप भी ठीक इसी प्रकार से लिख सकते हैं। ऊ, ये बड़ा ऊ है यानी ऊ के बाद वाला। तो आप भी इसे ऊ की तरह पहले निकालने के बाद उसके पीछे एक मात्रा लगाएंगे तो फिर ये ऊ बन जाता है। अगला है रू। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि रू को कैसे निकाला जा रहा है। ये देखिए, ये हो गया रू। अगला है ए। ये देखिए कैसे लिख रहे हैं। आप भी ठीक इसी प्रकार से लिख सकते हैं या निकाल सकते हैं। ये बन गया ए। इसके बाद है ऐ। ठीक ए की तरह निकालना है, फिर उसके ऊपर एक मात्रा लगानी है तो ये बन जाएगा ऐ। देखिए ये बन गया। अगला है ओ। आप ओ को ऐसे निकाल सकते हैं। देखिए आ लिखने के बाद उसके ऊपर एक मात्रा लगानी है, ओ बन जाएगा। देखिए यहाँ पर आ लिखे हैं, फिर उसके ऊपर एक मात्रा आई है। अगला है औ। तो औ को भी आप ठीक उसी प्रकार ओ की तरह लिखने के बाद उसके ऊपर दो मात्रा लगाने से औ बन जाएगा। देखिए यहाँ पर कैसे लिख रहे हैं, आ निकालें फिर उसके ऊपर दो मात्राएं लगा दी गई, औ। अगला है अम। तो अम को भी ठीक अ की तरह निकालना है और उसके ऊपर एक अनुस्वार देना है। देखिए यहाँ पर अ निकाला गया, फिर उसके ऊपर एक अनुस्वार दिया गया। अगला है अहा।
आप इसे भी अ की तरह निकालेंगे और उसके पीछे दो अनुस्वार लगाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं अह किस तरह से निकाला गया है। अभी हमने यहाँ पर स्वर अक्षरों को देख लिया है। अब हम स्वर अक्षरों से बनाए गए शब्दों को भी देख लेते हैं। तो चलिए देखते हैं। अ से अनार, आ से आम, ई से इमली, ई से ईख। अगला है ऊ, ऊ से उल्लू। अगला ऊ, ऊ से ऊँट। रू, रू से ऋषि। ए, ए से एड़ी। ऐ, ऐ से ऐनक। ओ, ओ से ओखली। औ, औ से औरत। अम, अम से अंगूर। यह है आखिरी आहा। आप सभी का धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसे और भी वीडियोस मिल सके।